यह उस सीरीज का पार्ट टू है आज उससे आगे की चीज़े के बारे में देखेंगे लास्ट लेक्चर में लोगों ने देखा था कि फिजिकल और क्या मतलब होता है तीन इंपॉर्टेंट केमिकल लेक्शन आपको वहां पे समझाई भी थी अगर आप लोगों ने वह पार् यह तीन इंपॉर्टेंट केमिकल लेक्शन आप लोगों ने बताई थी हम लोग यहां पर थे मैंने लास्ट टाइम में आप लोगों को लेड नायट्रेट और प्रटेसियुम आयोडेट की रियक्शन कराई थी होप आप लोगों को वो रेक्शन ज़रूरी आद होगी जह में किया था KNO3 potassium nitrate बन गया था तो यलो पिटी इस चीज का बना था हमारे पास आज हम देखते हैं कि exactly आप लोग को यहाँ पर दोबीकर में नजर आ रहे होंगे इसमें लिखा बाद तो नहीं है एक lead nitrate है और एक क्या है potassium iodide है एक हमारे पास PBNO3 की whole twice से दोनों ही colorless होते हैं और एक क्या potassium iodide अब जैसे ही हम लोग इसको इसमें add करेंगे तो अब लोग क्या देखोगे कि यहां से जैसे हम लोगों इसको इसमें add किया तो add करते ही पीबी आई टो को यलो कर लोगा पुटियापको नजर आएगा ठीके ना देखो चलो देखते हैं इसको अब देखिए यलो पुटिया अब आगे के तरफ चलते हैं से नेक्स आले पार्ट में अब देखो एक बहुत important question है NCRT एक्वेशन पूच्छा हुआ है इसमें हमने क्या आगा है इना double displacement reaction between aqueous potassium iodide aqueous का मतलब क्या होता है simple कुछ नहीं है potassium iodide को हम लोगों ने पानी में dissolve करके solution बनाया है लास्ट में लोगों ने देखाता है न देखो यह liquid बना हुआ है तो इसमें हम लोगों ने potassium iodide के powder को पानी में dissolve करका है जब पानी में किस चीज़ीस को dissolve करते हैं उसको aqueous बोलता है nitrate यानि lead तो चाहिए चाहिए lead इसमें भी नहीं आता इसमें भी नहीं आता तो यह दोनों option तो होगए cancel अब इसके अलावा possibility है कि इन दोनों में से कोई एक answer होना चाहिए अब lead sulfate और lead acetate अब इसमें basic knowledge काम करेगी देखो lead sulfate में आप बता दूँ lead sulfate जो है वो insoluble होता है insoluble in water यह पानी में घुले गई नहीं और जब पानी में घुले गई नहीं तो इसका aqueous solution कैसे बनाओगे और जब solution नहीं बनेगा तो इसको आप लोग potassium added में mix नहीं कर पाओगे कोई yellow property नहीं आएगा तो lead sulfate इसलिए cancel हुआ क्योंकि यहाँ पे यह water में insoluble होता है तो option correct काम सा बचा lead acetate तो lead acetate को आप लोग यूज कर सकते हो अगर आपके पास lead nitrate available नहीं है तो चलो एक question दे कोई है what will happen if a lighted candle is brought near the mouth of a gas jar containing hydrogen gas अगर जलती हुई मुंबती को hydrogen gas से भरे वे jar के पास लेके जाओगे तो क्या होगा बताओ मेरे को आपको पढ़ा दिया था तो you will see that candle burns with which type of sound pop-up sound तो candle burns with pop-up sound क्योंकि आपको पता है hydrogen gas की identification करने को पैस्ट भी क्या होता है कि हम जलती ही माचिस के लिए लेके जाते हैं तो pop-up sound produce करेगा ठीके ना if carbon dioxide gases pass through lime water अगर co2 को lime water में pass करें तो क्या होगा तो क्या होता है lime water पहले तो आपको पता होना चाहिए है आप लाइम water क्या होता है lime water हमारे पास होता है calcium hydroxide इसको हम भूलते है lime water ठीके ना अब इसमें लोगोंने क्या mix करना है carbon dioxide तो जैसे ही lime water में carbon dioxide mix की जाती है तो calcium carbonate और water calcium carbonate का milky solution बनता है यानि की दोद जैसा color हो जाएगा यही identification होता है कि जैसे ही हम लोगोंने lime water में CO2 फ्लो कराया है तो CO2 किसी चीज में फ्लो कराया जा रहा है और हाप मिलकी solution बन रहा है तो वो milky solution किसका होता है calcium carbonate का होता है ठीकिना चलों अब next topic की तरफ आता है characteristics of a chemical reaction अब दो characteristics word का मतलब क्या होता है characteristics for feature होते हैं जिनसे हमें यह पता लगता है कि कोई chemical reaction हुई है या नहीं हुई है यानि इन चीजों की helps ही जो यह चार-पांच point में लोगों के पास लिखे हुए है इनसे हम लोगों को यह पता लग सकता है कहीं पे कोई chemical reaction हुई है या नहीं हुई है तो हाँ there is a possibility कि वहाँ पे क्या हुई है chemical reaction हुई है तो change in state का example हो कितना symbol हो सकता है कि हमारे पास क्या था हमारे पास ice था ice को हम लोगों ने heat कर दिया तो क्या बन गया water बन गया यहाँ पे state कौन सी थी solid यहाँ पे कौन सी हो गई तो यह भी किसका example है chemical reaction का दूसरी जीज क्या है change in color अगर किसी reaction के time पे substance का color change हो जाए तो वो कैसी reaction होती है chemical reaction होती है अब color कहाँ change हो था याद करो आप लोगों ने color change का सबसे simple example देखा है अभी तक किसार जब हम लोगों ने lead nitrate वाल example lead nitrate को potassium iodide के साथ रियक्त कराया था तो वहाँ पे lead iodide का पीपिल्टी बना था और साथ में किया बना था के नो त्री है ना याद इसका कौन सा color था इसका yellow color बना था पहले तो हाँ पे कौन सा color नहीं था बाद में कौन सा color आया एक नया yellow color आया तो change in color के example यह संपल सा हो इसके अलाबा change in temperature देखो कुछ chemical reaction ऐसी होती है जिनमें heat absorb कर लेती है वो environment से मतला हम लोगों को heat supply करनी पड़ेगी और दूसरी chemical reaction ऐसी होती है कि जब reaction होती है तो उसके time पे heat release होती है environment में तो ऐसी reactions को endothermic और exothermic reactions भोलते हैं यह आगे-आले slide में cover करेंगे तो हो सकता है कि कि chemical reaction के time पे temperature बढ़ जाए और हो सकता है temperature घड़ जाए तो यह exothermic और endothermic reaction के फार्मेट में हम लोग next में cover कर लेंगे ठीकिए na evolution of a gas अगर किसी reaction के time पे कोई gas evolve हो रही है तो वो कैसी reaction होगी chemical reaction यह कहाँ पढ़ाता है करो याद जिंक granule value reactivity में जब zinc granule में आप HCL डालोगे dilute HCL डालोगे घ्यान रखना तो क्या होता है एक zinc chloride बनता है और साथ में कौम सी gas release हुई थी hydrogen gas अब मुझे बताओगे hydrogen gas को test कैसे किया था अब लोगों ने exactly pop-up sound हती है ना जब burning matt stick लेके जाते हैं उसके पास तो यह evolution of a gas के लिए best example हो जाता है फिर बास हती है formation of a precipitate अगर किसी reaction के time पर कोई PPT बन रहा है यानि कोई चीज test tube में नीचे बढ़ जाती है जम जाती है हो सकता हो yellow color की हो white की हो कुछ भी हो सकता है तो वो PPT का example होता है त red nitrate के जो हमने potassium iodide selection कराई थी तो किसका yellow piti बना था हो पे lead iodide का तो आपको करना किया है कि आपको यह पांचों के पांचों features याद होने चाहिए पांचों के पांचों चीज़े और सबके एक-एक example जरूर बता होने चाहिए कि आपसे पूछ लेगा कि write any two characteristics of a chemical reaction along with example चाहिए न तो आपको पांचों के बारे में जरूर बता होना चाहिए अब यह दो question mcq format के आपके homework के लिए इनको आप लोग खुद से try कीजिएगा बहुत easy से हैं लोग पढ़ चुके हैं इनको आप लोग खुद देख लेना second question यह है यह magnesium ribbon वाली activity से यह मैंने आपको बढ़ा दिया अच्छे से तो आप बढ़े असानी से इसको attempt कर पाओगे ठीक है चलिए finally आयाते है exothermic versus endothermic कि यह होती क्या है अब वो कितना असानी से आपे समझाया हुआ है यह एक flask है इस flask के अंदर का temperature इसके surrounding से बहुत जादा है तो होगा क्या यहां से flask से heat outward direction में बाहर निकलेगी जो आपको arrow से दिखाया हुआ है यहनि इस flask के असपस का environment क्या हो जाएगा heat up हो जाएगा यहनि heat बाहर निकल रही है heat बाहर निकल रही है तो कैसी reaction होती है exothermic reaction होती है exo मतलब exit होना ही endothermic में क्या होगा endothermic में आपको reaction को कराने के लिए आपको heat supply करने ही पड़ेगी ही मतलब heat release नहीं होगी हम लोगों को heat supply करने ही पड़ेगी तब जाके वो reaction carry out हो पाएगी ठीक है उसको बोलते है endothermic reaction endo मतलब entry endo मतलब entry exo मतलब exit heat बाहर निकल रही है तो exothermic और entry कर रही है तो endothermic अब इसके examples बहुत अच्छे से बताऊने चाहिए चलो देखते हैं तो देखो carbon को जब जलाओगे burn करोगे oxygen के presence में तो क्या होता है CO2 gas निकलती है और साथ में काफी ज्यादा heat भी निकलती है तो heat निकल रही है रिलीज हो रही है तो कौम से reaction होई है exothermic और एक activity आप लोगों ने अल्यड़ी पढ़ी थी जिंक की hydrochloric acid सी reaction तो zinc chloride बनता है hydrogen gas बनती है और उसमें भी flask गरम हो जाता है ध्यान रखिएगा उस reaction के time पे पूरा flask हीटा हो जाता है तो यानिकी heat बाहर release हो रही है तो ये दो common से example है exothermic reactions के तो कम से कम आपको दो example ज़रूरी या दोनी चाहिए second endothermic reaction endothermic मैं मतब किया है कि reaction को कराने के लिए आपको heat supply करनी पड़ेगी यानिए heat entry करेगी release नहीं होगी flask में entry करेगी ये से nitrogen और oxygen को combine करके nitric oxide मिनाना है यह कै nitric oxide है तो इन दोनों को combine करने के लिए आपको heat supply करनी पड़ेगी रिलीज नहीं होगी, तो ऐसे रिक्षन क्या क्या लाती है, एंडो थर्मिक, इसके अलागा, डे-टो डे-ले-फल एक्जाम्पल, मेल्टिंग आइस टू फॉर्म वाटर, वही आइस है, आइस से वाटर मनाना है, तो हीट तो सप्लाई करनी पड़ेगी न, भले ही वो एन्वार्मेंट से सप्लाई करनी पड़े, भले ही आप आइस को उठाके गैस के चुले के उपर रख दो, तो हीट जब आइस को मिलेगी, तभी तो उसके मॉलीक्यूल दूर-दूर होंगे रोटर बनेगा, तो मेल्टिंग आफ आइस भी कैसा एक्जाम्पल है, एंडोथर्मिक रेक्शन के एक्जाम्पल है, तो बिल्कुल क्रिस्टल कर यह रपको आइडिया होना चाहिए, एंड थे रेस्परेशन को एक्जोथर मिक यूँ बोलता है, अब रेस्परेशन करते को मतलब क्या होता है, ऐसे में बहुत असानी से करके समझाता हूं अपको, आप लोग खाना खाते हो, आप लोग उनने खाना खाया, आप रोटी, घाई, डाल, चाबल खाये, जो भी आपने ख तो होता है क्या है उस glucose के उपर oxygen के molecules attack करते हैं और उस glucose को छोटे-छोटे टुकुडों में तोड़के उससे क्या produce करते है एनरजी प्रोड्यूस करते है और यह energy ATP के format में mitochondria के अंदर जाके store हो जाती है नाइन अब लोगों ने ATP के बारे में पढ़ रखा होगा तो यह energy release हुई है मतलब glucose का breakdown हुआ है glucose के breakdown से क्या release हुई है यहाँ पे energy release हुई है और यह दो waste material है जो हमारी body से exit कर दी जाते हैं तो देखो simple exothermic में आपको क्या बता आया था exit होती है heat यह energy release होती है तो यहाँ पे भी यह हुआ है glucose पे जब oxygen ने attack किया तो क्या release हुई energy बनी और यह energy body के अंदर ATP के format में रहती है तो यह reaction यह respiration body में कैसी reaction होती है एक exothermic reaction होती है ठीक है important question है बहुत अच्छे से धियान रखिएगा second example neutralization reaction is an example of 4 option दी है अब बात यह थी से neutralization किसे बुखलता है मैं तो बढ़ाया है नहीं गया देखो neutralization को क्या बहुत के से कितने हैं में बताता हूँ हमारे पास एक acid है और एक base है जैसे इन दोनों को mix करेंगे तो हमारे पास salt बनता है और water बनता है एक example समझाता हूँ acid suppose हम लोग ले लेते हैं hydrochloric acid ठीक है base हम ले लेते है sodium hydroxide base अभी धियान रखी जिसमें OH आयन होते है acid जिसमें H वाले आयन होते है यह बाद में आपको next step तक समझ में आ जाएगा hydrochloric acid और sodium hydroxide जैसे इनकी reaction होती है salt बनता है NaCl sodium chloride यह NaCl के साथ combine हो गया यहाँ पर क्या बचा OH और यहाँ पर क्या बचा यानि जब भी acid और base को मिलाएंगे तो bond तूटते हैं जिसकी वरह से नए bonds create प्राणी bond तूट जाएंगे ना नए bond create होंगे तो जब भी प्राणी bond क्यास तरह नए bond create हो रहे हैं अक्सर कैसे reaction देखने को मिलती है exothermic reaction देखने को मिलती है चिक है second one which of the following are exothermic processes यह पूछा एंवे से कौन कौन से exothermic processes है हम लोगों के पास तो first one क्या है reaction of water with quick lime आप देखको quick lime क्या होता है calcium oxide होता है calcium oxide में जब पानी मिलाओगे तो बहुत ज्यादा heat release होती है तो यह exothermic reaction है yes dilution of an acid acid को dilute करते हैं जब acid को dilute करते हैं तो थंडे पानी का बीकर लेके उसके अंदर थोड़ा थोड़ा acid डालते हैं तो उस situation में भी काफी सारी heat release होती है तो यह भी exothermic reaction का example है evaporation of water सोचके बताओ evaporation 9 नहीं पड़ा होगा evaporation में कोई भी liquid vapor बनके उड़ जाता है और liquid को vapor में convert करने के लिए क्या चाहिए होगा heat चाहिए होगा heat supply करने पड़े यह release नहीं उनेगी तो evaporation of water exothermic नहीं हुआ हुआ कौन सा हुआ endothermic हुआ endo में अगर पूछा जाए तो ठीक है फिल्हाल यह exo में नहीं आएगा sublimation of camper अब कपूर को आप रख दो तो directly solid से किस में convert हो जाएगा वैपर में convert हो जाएगा उसके लिए पे तो उसे heat चाहिए न solid state का वैपर बन रहा है तो heat चाहिए supply होगी environment से absorb कर लेगा तो यह भी कैस reaction होगी endo आपसे पूछी कौन सी थी जी तो इस बात का धियान रखा कीजिए कि चार जो option आप लोगों ने यूज की है उनमेंसे आपका जो सही है बाकी option गलत की हुए तो आपको हर एक के बारे में daily नहीं पता होनी चाहिए next one देखो अब यहाँ पर endo thermic पूछ लिया कि इनमेंसे कौन सी endo thermic है dilution of sulfuric acid किसी भी acid को dilute करोगी यहनि उसमें पानी मिलाओ के exothermic reaction होती है heat release होती है sublimation of dry ice अब dry ice का sublimation है अब dry ice यहनि solid CO2 sublime होके वो किस में convert हो जाएगी डैक वैपर में convert हो जाएगी तो heat तो absorb करेगी नहीं है आपको किस में convert करना है आपको condense करके liquid में convert करना है तो इस vapor में से आपको क्या करना पड़ेगा heat निकालनी पड़ेगी ना यानि जब vapor liquid में convert होगा तो कुछ heat बाहर release हो जाएगी तो यह exothermic हुआ इसके अलावा evaporation of water किसी भी चीज़ का evaporation हो evaporation के time पे तो environment से heat absorb होती है और वो चीज़ वैपर में convert हो जाती है तो heat absorb हो रही है entry कर रही है तो कौम सा आएगा endothermic तो यहाप एंड़ो थर्मिक पूछे थे second endothermic है fourth endothermik कि अब डून लीचे कहाँ पे है second and fourth D option correct हो गया अब एक-दो question आपकी घर से इनको आपकुद try कीज़ेगा इसमें पूछा है combustion is in combustion मतलब किसी भी चीज़ को जलाना आपको बताया था कौन सा process होना चाहिए अब अपने according लिखोगे इसके लवा which process is endothermic endothermic इनमें से कौन सा है endro मतलब जहां पे उस process को carry out कराने के लिए heat supply करने पड़े heat हमें देनी पड़े वो endothermic होता है तो ढूदना इनमें से अपने आप से ठीक है thank you आगे की जो चीज़ें है इस chapter में मैं next lecture में cover up करूँगा तो तक के लिए stay happy stay blessed